नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, आज की वीडियो बेहद खास है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नए हर्ब की जो बहुत फायदेमंद है, लेकिन इसकी सही सही जानकारी किसी के पास नहीं है। ये औषधीय पौधा है गूलर, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है क्लस्टर फिग। ये जो पौधा है ये एक नहीं बल्कि बहुत सारी परेशानियों में आपको आराम पहुंचाता है। आज इस वीडियो में आप गूलर के बारे में सब कुछ जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे अभी ही subscribe करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। गूलर यानी कि क्लस्टर फिग, जो देखने में अंजीर की तरह लगता है, ये एक औषधीय पौधा है। इसका सिर्फ फल ही नहीं बल्कि छाल और दूध भी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। अगर इसमें मौजूद पोषक तत्वों की बात करें तो इसमें प्रोटीन 1.3 ग्राम होता है। इसी के साथ पानी 81.9 ग्राम, फैट 0.6 ग्राम, नाइट्रोजन 0.21 ग्राम, कार्बोहाइड्रेट 0, आयरन 16.25%, कॉपर 11.11%, पोटेशियम 10.81%, मैग्नीशियम 8.335%, कैल्शियम 7.20% और फास्फोरस 6.71% होता है। इसी के साथ गूलर anti diabetic, anti bacterial, anti fungal, anti asthmatic, anti inflammatory, antioxidant, anti ulcer, antipyretic और एंटी डायरियल होता है। अब आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए कि ये पौधा कितना फायदेमंद है। आपके पेट से लेकर आपके दिल की सेहत का ख्याल रखता है गूलर। जानिए हमारे साथ गूलर के फायदे। गूलर में मौजूद मैग्नीशियम अनियमित दिल की धड़कन को कंट्रोल करता है। आपको बता दें, अनियमित दिल की धड़कन के कारण मस्कुलर टेंशन और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की दिक्कत हो सकती है। इसमें उच्च मात्रा में कॉपर होता है जो एनीमिया की परेशानी से बचाता है। अगर आपको यूरिन से संबंधित कोई भी परेशानी है तो उसे दूर करने में भी गूलर फायदेमंद है। चिकन पॉक्स के इलाज के लिए भी गूलर की पत्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। ये चिकन पॉक्स में होने वाले बॉयल में मवाद बनने से रोकता है। अगर आपके चेहरे पर जलने के कोई निशान है तो उन्हें हटाने में भी ये फायदेमंद है। इसके लिए आप गूलर के फल से पेस्ट तैयार कर सकते हैं। वहीं गूलर की छाल चेहरे के पिंपल्स और झाइयां हटाने में इफेक्टिव है। गर्मियों में पेट में दर्द होना आम बात है। इसे दूर करने के लिए आप गूलर के फल का सेवन कर सकते हैं। ये आपको दर्द में आराम देगा। दोस्तों, गूलर फायदेमंद है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन हाँ, अगर आप इसका ज्यादा सेवन करते हैं तो आपके सेहत पर कुछ साइड इफेक्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे चक्कर आना, ब्लड प्रेशर कम होना, ऑर्थोस्टैटिक समस्याएं, कफ, कोल्ड, एलर्जिक रिएक्शन। दोस्तों, कई बार हम गलत मात्रा में कोई जड़ी बूटी खा लेते हैं जिससे हमारी सेहत पर साइड इफेक्ट्स नजर आने लगते हैं। कई बार ये साइड इफेक्ट्स इसीलिए भी होते हैं क्योंकि हम उस पौधे से एलर्जिक होते हैं।
अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट्स नजर आए तो डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। चलिए अब जानिए कि आपको गूलर का सेवन कितनी मात्रा में करना है। गूलर को लेने की सही खुराक हर किसी के लिए अलग हो सकती है। ये मरीज की उम्र, मेडिकल कंडीशन व कई और कारकों पर निर्भर करती है। कभी भी इसकी खुराक खुद से ही डिसाइड ना करें, इसका शरीर पर बुरा असर पड़ सकता है। इसकी सही खुराक की जानकारी के लिए किसी हर्बलिस्ट या डॉक्टर से जरूर संपर्क करें।
इसके पत्तों में एक ऐसी तासीर है कि अगर इंसान चार पत्ते रोज़ाना खाकर इसके चबा के खा ले या पीस के पी ले और एक चुटकी या दो चुटकी नमक ज़ैतून, नमक ज़ैतून असली, नकली नहीं, नमक ज़ैतून एक या दो चुटकी दो गिलास पानी में मिलाकर और उसमें दो नींबू निचोड़कर इस पानी से गूलर के पत्ते खाकर ये पानी पिया जाए तो गुर्दे में कितनी भी बड़ी पथरी बहुत जल्द निकलना मुमकिन है।
दोस्तों, आज इस वीडियो में हमने बात की गूलर की। आखिर ये गूलर है क्या, अंजीर के जैसे दिखने वाला ये फल कितना फायदेमंद है आपकी सेहत के लिए, और हाँ, अगर आप इसे गलत मात्रा में खाते हैं, बिना किसी सही जानकारी के खाते हैं, तो आपकी सेहत पर इसके क्या कुछ नुकसान हो सकते हैं, ये भी हमने आपको बताया। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को subscribe करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।